Nawazuddin Siddiqui Bollywood industry में अपने टैलेंट के दम पर जगह बनाने वाले एक्टर में से एक हैं। एक्टर के लाखों करोड़ों फैंस हैं। फिल्म सरफरोश से उन्होंने bollywood डेब्यू किया था, लेकिन उन्हें असल पहचान anurag kashyap द्वारा निर्देशित फिल्म गैंग्स ऑफ वासेपुर से मिली। हाल ही में एक इंटरव्यू में नवाज ने बताया कि कैसे अनुराग ने फिल्म इंडस्ट्री में उनकी पहचान बनाने में मदद की। एक्टर ने यह भी बताया कि फिल्म मेकर anurag kashyap और वो दोस्त नहीं हैं, लेकिन इसके बावजूद दोनों एक दूसरे की बहुत इज्जत करते हैं। उन्होंने कहा, सच कहूं तो मैं और अनुराग दोस्त नहीं हैं। अगर हम साथ में बैठे हुए हैं तो हम शायद घंटों तक एक दूसरे से बात तक नहीं करेंगे। हम ऐसे ही हैं। हमने बिना एक शब्द बोले पाँच छह घंटे एक साथ फ्लाइट में सफर किया है। उन्होंने बताया कि वो दोनों बहुत कम बातचीत करते हैं। उनकी बातें माचिस मांगने या खाने पीने की चीजों तक सीमित रहती हैं। उनके बीच कम दोस्ती होने के बाद भी अनुराग नवाज के दिल में खास जगह रखते हैं। एक्टर चाहते हैं कि anurag kashyap ऐसे ही आगे बढ़ते रहें, भले ही उन्हें फिल्म में कास्ट किया जाए या नहीं। नवाजुद्दीन ने यह भी कहा, कभी कोई आंच नहीं आनी चाहिए अनुराग को बस। साथ ही नवाज ने बताया कि गैंग्स ऑफ वासेपुर की रिलीज से पहले डिजाइनर्स ने उनके लुक के कारण उनके लिए सूट बनाने से इनकार कर दिया था। इस घटना से उनका दिल टूट गया था। एक्टर ने अपनी सक्सेस का श्रेय अनुराग को दिया और उन्हें दिल से शुक्रिया कहा। वहीं पिछले दिनों अनुराग ने भी एक इंटरव्यू में बताया था कि जब वो डिप्रेशन से लड़ रहे थे तब nawazuddin siddiqui लगातार पूछते थे कि वे ठीक हैं या नहीं, या उन्हें किसी चीज की जरूरत तो नहीं है। बाकी और भी ऐसे ही मजेदार वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब और पेज को फॉलो करना बिल्कुल ना भूलें।